दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, पैसा घर में टिकता नहीं है तो आटे के डब्बे में रख दें ये खास चीज, भरी रहेगी हमेशा आपकी तिजोरी। आज के महँगाई के ज़माने में पैसा कब आता है और कब खर्च हो जाता है पता ही नहीं चलता। पैसा कमाने में बड़ी मेहनत लगती है, इसलिए हर कोई यही चाहेगा कि उसका बैंक बैलेंस खाली ना हो, लेकिन कई बार दुर्भाग्य या मुसीबतों के चलते पैसा पानी की तरह बहता रहता है। यदि आप भी उन लोगों में से हैं जिनके घर पैसा टिकने का नाम नहीं लेता तो टेंशन ना ले। ज्योतिष शास्त्र में कुछ खास उपायों का ज़िक्र किया गया है, जिसकी सहायता से पैसा आपके घर में हमेशा बना रहेगा, कभी भी आपको किसी प्रकार की कोई किल्लत नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, ये उपाय इस प्रकार से है। पीपल को जल दे। प्रत्येक पूर्णिमा के दिन पीपल के पेड़ को जल दे। इसके साथ ही लक्ष्मी मंत्र का जाप करें। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक यह कार्य करने से आपके घर पैसों की कभी कोई कमी नहीं रहेगी। साथ ही इससे घर में रखा हुआ पैसा जल्दी जल्दी खर्च भी नहीं होगा। राधा कृष्ण करेंगे आपकी मदद। शुक्ल पक्ष की पड़वा की तिथि के दिन एक कागज वाला रुपया ले, इसके ऊपर लाल धागा बांधे और राधा कृष्ण की मूर्ति या तस्वीर के पीछे छिपा दे। ऐसा आप एक ही राशि वाले नोट के साथ लगातार 41 दिनों तक करें। एक दिन भी ऐसा करना ना भूलें। इससे भगवान आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे, साथ ही घर में पैसा भी टिका रहेगा। चावल का उपाय। सुबह किसी शुभ मुहूर्त में उठ जाए। अब एक लाल रंग का रेशम का कपड़ा लें और उसमें 21 दाने चावल के डाल दें। याद रहे कि ये चावल के दाने अखंडित अवस्था में होने चाहिए। इस कपड़े के अंदर चावल रख इसे बाँध दें। आप माँ लक्ष्मी के सामने इसे रखें और उनकी पूजा अर्चना करें। पूजा समाप्त होने पर माँ को अपनी धन संबंधित समस्याएँ बताएँ। आप ये चावल की पोटली अपने घर की तिजोरी या पर्स में रख दें। पैसों से जुड़ी सभी समस्याएँ आपकी समाप्त हो जाएगी और जल्दी माँ कृपा आप पर बरसाएगी। इससे आपके घर में किसी भी प्रकार की कोई किल्लत नहीं होगी। काली माँ की पूजा। घर में रोजाना काली माँ की पूजा करें। शुक्रवार को माँ काली के मंदिर जाए, वहाँ उन्हें धूप, दीप और भोग लगाए। इसके बाद माँ की स्तुति करें और अपने मन की मुराद मांगे। इस उपाय से घर की नेगेटिव एनर्जी खत्म होती है, आपके यहाँ पॉजिटिव ऊर्जा का संचार होता है। यह सकारात्मक ऊर्जा आपके घर से धन को व्यर्थ में जाने नहीं देती। इससे आपका पैसा जैसा का तैसा बना रहता है। इतना ही नहीं, इससे घर में पैसों की आवक भी बढ़ती है।
आटे के डब्बे में पाँच तुलसी के पत्ते और दो केसर के दाने रखने से घर में पैसा टिका रहता है। इसके अलावा आप शनिवार के दिन ही आटा पिसवाने का कार्य करें। इसमें चने रखना ना भूलें। इस उपाय से घर में आर्थिक संकट नहीं आएगा, साथ ही पैसा लंबे समय के लिए टिका रहेगा। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे दूसरों के साथ साझा कर उनकी समस्याओं को भी दूर करने का प्रयास करें।